Hello students, this is your Hindi lecture. Yes students, आज हम कविता स्टार्ट करने जा रहे हैं, आओ मिलकर बचाएँ, जिसे कि निर्मला जी द्वारा रचा गया है। इसमें जो निर्मला जी हैं वो हमें जंगल में रह रही आदिवासी जाति को बचाने, उसके बचाव की और उसकी सुरक्षा के लिए प्रेरणा दे रही हैं और हमें बता रही हैं कि जो दिन प्रतिदिन वनों का कटाव हो रहा है, जो दिन प्रतिदिन पेड़ काटे जा रहे हैं इतनी निरंतर तेजी गति से, उन्हें रोकना चाहिए, क्योंकि यदि पेड़ काट दिए गए तो जो जंगलों में रह रही आदिवासी जाति है उनका विनाश हो जाएगा। वो कहाँ पर जाएँगे? वो निराश हैं कि आज उनके जो आवास का स्थान है, जो जंगल है, पेड़ पौधे हैं, उन्हें काटा जा रहा है, जो बस्तियाँ हैं वो उजाड़ी जा रही हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो देखिए इसमें फर्स्ट लाइन, अपनी बस्तियों को नंगी होने से शहर की आबो हवा से बचाएँ, उसे बचाएँ डूबने से। अब देखिए यहाँ पर क्या कहा गया है, यहाँ पर हमें जो कवित्री है वो संदेश देती हुई कह रही है कि हमें अपनी बस्तियों को नंगी होने, यानी कि यहाँ पर ये शब्द क्यों प्रयोग किया गया है, क्योंकि जो पेड़ है वो बड़ी तेजी से काटे जा रहे हैं और पेड़ कटने से जो बस्तियाँ हैं वो उजाड़ हो गई हैं, इसलिए यहाँ पर हमें प्रेरणा दी गई है कि हमें अपनी बस्तियों को बचाना होगा, शहर की आबो हवा से बचाएँ उसे, यानी कि जो शहर में फैक्ट्रियाँ और दूसरे कारखाने लगाए जा रहे हैं, उनके धुएँ से जो शहर की शुद्ध वायु है वो खराब हो रही है, उसमें सांस लेनी मुश्किल हो रही है, बचाएँ डूबने से, यानी कि जो शुद्ध वायु है वो खराब हो रही है, उस शुद्ध वायु को, उस अच्छे सुंदर वातावरण को हम डूबने से बचा सकते हैं। पूरी पूरी की पूरी बस्ती को आ, आ, हड्डियां में हड्डियां में मतलब जो पूरी की पूरी बस्ती है, जिस बस्ती में वो लोग बसे हुए हैं, जहाँ लोग रह रहे हैं, अपना गुजारा कर रहे हैं, उन बस्तियों को धीरे धीरे उजाड़ा जा रहा है, पेड़ों को काटा जा रहा है और जो आवास का स्थान है उसे खत्म कर खत्म किया जा रहा है। अपने चेहरे पर संथाल परागना की माटी का रंग, भाषा में झारखंडीपन। अब देखिए यहाँ पर क्या कहा गया है कि अपने चेहरे पर, यानी कि संथाल यहाँ पर एक क्षेत्र का नाम है, उसका नाम लिया गया है, जिक्र हुआ है उसका कि उसकी माटी को हमने बचाना होगा। उस माटी का जो रंग है, जो लाल रंग था, वो पहले बड़ा ही सुंदर लाल रंग था, उसमें से बड़ी अच्छी खुशबू आती थी, लेकिन आज उसको उजाड़ दिया गया है। वहां पर खाली बंजर भूमि नजर आ रही है, चारों ओर खालीपन नजर आ रहा है। लेकिन हमें अपने चेहरे पर, यानी कि हमें उस क्षेत्र को बचाना होगा।
हमें वहाँ पर फिर से वही हरियाली लानी होगी। हमें उस क्षेत्र को, उस जो झारखंडीपन लिखा हुआ है मतलब यही इसका अर्थ यह हुआ कि जो वहाँ का झारखंडपन का जो क्षेत्र है, उसे हमें बचाना होगा। हमें पेड़ पौधों को लगाकर फिर से वही हरी भरी भूमि करनी होगी। ठीक है? अब देखिए नेक्स्ट इसमें देखिए, ठंडी होती दिनचर्या में जीवन की गर्माहट, मन का हर, हरापन, भोलेपन दिल का सॉरी भोलापन दिल का, अखड़पन, जुझारूपन भी। अब देखिए, यहाँ पर जो जंगलों में आदिवासी लोग रह रहे हैं, उनकी कैसी दिनचर्या है, कैसे वो जंगलों में रहकर अपना गुजारा करते हैं, अपना पेट पालते हैं, उन पर यहाँ पर उनकी स्थिति का वर्णन करती हुई को कवित्री जो है वो बता रही है हमें कि ठंडी होती दिनचर्या में जीवन की गर्माहट, कि जो यहाँ पर ठंडी क्यों लिखा है, क्योंकि जो उनकी दिनचर्या है वो अब धीरे धीरे समाप्त हो गई है, क्योंकि जिस पेड़ पौधों के आवास में वो रह रहे थे, जो उनके रहने का स्थान था वो अब धीरे धीरे खत्म कर दिया गया है। तो उनकी जो दिनचर्या है वो ठंडी हो गई है, क्योंकि उन्हीं पेड़ पौधों के सहारे वो रहते थे। उन्हीं को मतलब हम कह सकते हैं कि वहाँ जो पेड़ पौधे थे वही उनका सहारा था। उनसे वे उनको काटना, उन, उनसे अपनी लकड़ी लेकर उन्हीं पर उसको जलाकर उस पर अपना भोजन बनाना, उन्हीं जंगलों में रहना, उसी पेड़ों से अपने घर बनाना, उसी के आवास क्षेत्र में रहना। तो जित मतलब जो पेड़ थे वो उनकी हर उनकी सुविधा का साधन थे। अब उन पेड़ों को काट लिया गया है तो उनकी जो दिनचर्या है वो ठंडी हो गई है। जीवन की जो गर्माहट है, मन का हरापन हरापन होता है, यहाँ पर खुशहाली का प्रतीक होता है हरापन। तो अब उनका जो जीवन की जो खुशहाली है, जो उनकी मन की खुशी होने का साधन था, एक मतलब कारण था जो उनकी खुशी होने, खुशी का, वो अब खत्म हो गया है। भोलापन दिल का, वे दिल से बड़े ही भोले थे। अक्खड़पन, जुझारूपन भी भीतर की आग, जो उनके अक्खड़पन था, जो उनके भीतर की आग, यानी कि भीतर की आग का अर्थ होता है कि उनके जो आगे बढ़ने का जो उनमें एक जज्बा था, वो अब सब कुछ खत्म होता नजर आ रहा है। धनुष की डोरी, तीन तीर का नुकीलापन, कुल्हाड़ी की धार। अब यहाँ पर वे धनुष चलाते थे पशुओं पर, अपना वहाँ वही उनके भोजन का साधन था। कुल्हाड़ी की धार बनाते थे कि हमें ये कुल्हाड़ी हमें हमारे काम आएगी वृक्षों से अपने फल फूल लेने के लिए। कुल्हाड़ी की धार, तीर का नुकीलापन, कुल्हाड़ी की धार और जंगल की ताजा हवा जिसमें वे रहते थे। नदियों की निर्मलता, नदियों की जो सुंदरता थी वो, और पहाड़ों का मौन, गीतों की धुन, मिट्टी का सौंधापन। कहने का अर्थ क्या है कि यहाँ पर जितनी भी प्रकृति सौंदर्य का वर्णन किया गया है वो सारा अब समाप्त होता नजर आ रहा है, क्योंकि दिन प्रतिदिन जो लोग हैं, वो पेड़ों को काट रहे हैं और उनकी आदिवासी लोगों की आवास क्षेत्र को खत्म करते जा रहे हैं। अब पहाड़ों का मौन गीतों की धुन, जो नदियों से झरने बहते थे, जो नदी, झरने बहते थे, जो नदियों की आवाज़ थी सुंदर पानी बहने की, वही गीत थे उनके। और मिट्टी का मिट्टी का सौंधापन, जो मिट्टी की सुंदर, मिट्टी में से सुंदर खुशबू आती थी, उसी को, उसी में वे जीते थे, वही उनके जीवन की खुशबू थी और वही उनके जीवन के गीत थे। वो सब कुछ अब धीरे धीरे समाप्त होते नजर आ रहे हैं। तो इस पर जो कवित्री है उसने चिंता प्रकट करते हुए हमें आगाह किया है कि हमें इस प्रकृति सौंदर्य को नष्ट होने से बचाना होगा और इस जंगलों को उसी तरह बनाए रखना होगा ताकि वे अपने आवास क्षेत्रों में, अपने जंगलों में आदिवासी जाति रह सके और अपना जीवन अच्छे से व्यतीत कर सके। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अब हमने आज इसके दो प्रसंग कर लिए हैं। अगर आपको इसमें फिर भी कोई समझने में कोई दिक्कत हो या ना समझ में आया हो तो आप लोग पूछ सकते हो। Okay students, thank you.